नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आपका एग्जाम वॉरियर के यूट्यूब चैनल पर। आज की वीडियो में हम बात करेंगे कि H P J I T post code 817 से संबंधित आज कोर्ट में क्या फैसला रहा। अगर बात की जाए ये किसके पक्ष में रहा तो ये 556 वालों के ही पक्ष में रहा। लेकिन अच्छी बात यहाँ पर यह है कि H P J I T post code 817 की भर्ती प्रक्रिया अब आपको काफ़ी जल्द देखने को मिलेगी। अगर बात करते हैं आज के फैसले की तो junior office assistant post code 817 के तहत विज्ञापित कुल पदों में से 560 पदों की यहाँ पर कटौती की जाएगी। बाकी बचे पद वर्ष 2020 में संशोधित नियमों के अनुसार भरने का निर्णय लिया गया है। प्रदेश सरकार ने शुक्रवार को High Court में यह जानकारी दी है। इसका मतलब यहाँ पर यह साफ है कि जो 560 पोस्ट हैं वो यहाँ पर अब काटी जाएगी और उसमें जो भर्ती प्रक्रिया होगी, जो नियम होंगे, वो जो 556 के दौरान थे आरएनपी रूल्स, उसके अनुसार इसमें भर्ती प्रक्रिया होगी। और जो H P J I T 817 के बचे हुए पद हैं उनमें जो नए आरएनपी रूल्स इंट्रोड्यूस किए गए थे उसके अनुसार भर्ती होगी। अगर डिटेल में इस न्यूज़ को देखोगे तो हिमाचल प्रदेश सरकार ने junior office assistant post code 817 के तहत विज्ञापित कुल पदों में से 560 पदों की कटौती कर बाकी बचे पद वर्ष 2020 में संशोधित नियमों के अनुसार भरने का निर्णय लिया है। और आपको बता दूं 2020 में कुछ ऐसे निर्णय थे कि आपको कंप्यूटर डिप्लोमे की ज़रूरत नहीं थी। और यहाँ पर यह बात कही गई है कि उल्लेखनीय है कि High Court ने 31 दिसंबर 2021 को जूनियर ऑफिस असिस्टेंट के पदों की भर्तियों को लेकर दायर याचिकाओं का निपटारा करते हुए हिमाचल प्रदेश कर्मचारी चयन आयोग को आदेश दिए थे कि वह पोस्ट कोड 556 के विज्ञापन के तहत घोषित सभी पदों को पोस्ट कोड चार सौ सैंतालीस के तहत की गई भर्तियों के अनुसार कर मेरिट लिस्ट में तैयार करे। और न्यायाधीश तरलोक सिंह चौहान व न्यायाधीश सत्येन वैद्य के खंडपीठ ने पोस्ट कोड 817 में शामिल किए गए पोस्ट कोड 556 के बचे हुए पदों को हटाने के आदेश भी दिए थे। मामले के अनुसार वर्ष 2020 में सरकार ने जेओए के भर्ती नियमों में संशोधन किया और 21 सितंबर 2020 को पोस्ट कोड 817 के तहत जेओए के पदों को भरने के लिए आवेदन आमंत्रित किए। इसमें विज्ञापित कुल पदों में पोस्ट कोड 556 के बचे हुए 560 पद भी शामिल कर लिए गए थे। इन भर्तियों को कुछ अभ्यर्थियों ने अदालत में यह कहते हुए चुनौती दी कि सरकार की ओर से किए गए संशोधन सही नहीं है और ये पद 2014 के नियम के अनुसार ही भरे जाएं। कोर्ट के सभी याचिकाओं का निपटारा करते हुए पोस्ट कोड चार सौ सैंतालीस के तहत भरे गए पदों को जायज़ ठहराया और पोस्ट कोड 556 के बचे हुए 560 पद उसी तरह से भरने के आदेश दिए जिस तरह से पोस्ट कोड चार सौ सैंतालीस के पद भरे गए थे, जबकि पोस्ट कोड के 817 के तहत विज्ञापित पदों को वर्ष 2020 के तहत बनाए गए नए नियमों के अनुसार आदेश दिए गए थे कि इन्हें भरे जाए। और इस तरह पोस्ट कोड 556 के तहत बच्चे 560 पद पुराने अभ्यर्थियों में से ही भरने के आदेश के कारण अब पोस्ट कोड 817 के तहत विज्ञापित कुल पद 560 पदों की कटौती की गई है। मतलब सीधी सी बात है, जो 556 से पोस्ट यहाँ पर जोड़ी गई थी उन्हें पुराने नियमों के अनुसार करने को कहा गया है, इसीलिए 817 से ये पोस्ट घटाई जा रही है और बाकी जो शेष पद बचते हैं उन्हें नए आरएनपी रूल के अनुसार ही भरा जाएगा। तो ये कुछ एक अपडेट थी। यहाँ पर बहुत से बच्चे इस बात से भी नाराज़ होंगे और उनकी नाराज़गी जायज़ है, क्योंकि आपने जब एडवर्टाइजमेंट दी और जब टाइपिंग टेस्ट के लिए बच्चों को बुलाया, आपने तेरह सौ सैंतीस पोस्ट के लिए नहीं, आपने अठारह सौ सतासठ पोस्टों के लिए बुलाया था। तो इस बारे में सरकार को सोचना चाहिए, उन्हें नए जो पद हैं इसमें इंट्रोड्यूस करने चाहिए। बाकी ये कुछ अपडेट थी आज की, और जो कि फैसला यहाँ पर आपको देखने को मिलेगा 556 वालों की तरफ से। 556 के पक्ष में ये फैसला रहा। जो उनकी मांग थी कि 560 उनकी जो पोस्टें हैं वो वापस कर दी जाए, तो वो यहाँ से हटाई गई है। तो ये थी High Court का फैसला। अब बात करेंगे सुप्रीम कोर्ट में क्या फैसला रहता है। जैसे ही कोई अपडेट इसके बारे में मिलेगी मैं आपको दे दूंगा, तो आपने चैनल से जुड़े रहना है। बाकी चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। तो मिलते हैं आपसे नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।